नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। 22 जून तक जारी रहेगा Unlock 2, निगरानी जांच के दायरे में आए शिक्षकों की बढ़ी मुश्किल। बिहार के इन 27 कॉलेज की NAAC की मान्यता है खतरे में। आईआईटी पटना की दीक्षा को मिला अब तक का सबसे बड़ा प्लेसमेंट। अब चले बढ़ते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। 22 जून तक जारी रहेगा Unlock 2। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार में कोविड-19 के वर्तमान परिस्थिति को ध्यान में रखते हुए 22 जून तक Unlock 2 को जारी रखने का ऐलान कर दिया है, जिसके तहत अब सरकारी और प्राइवेट कार्यालय शाम 5 बजे तक खुले रहेंगे। इससे पहले कार्यालय को 4 बजे तक खोलने का आदेश था, जिसमें 1 घंटे की बढ़ोतरी की गई है। इसी तरह दुकानों को बंद करने के समय में भी 1 घंटे की बढ़ोतरी की गई। अब दुकानें शाम 5 बजे की जगह 6 बजे तक खुली रह सकती हैं। वहीं नाइट कर्फ्यू रात 8 बजे से सुबह 5 बजे तक जारी रहेगा। इसके साथ ही पिछले अनलॉक में जारी किए गए नियम पहले की तरह ही बहाल रहेंगे। सार्वजनिक स्थानों में कोई छूट नहीं दी जाएगी। मंदिर, स्कूल फिलहाल बंद रहेंगे। इसके साथ ही सभी लोगों से कोविड-19 के नियमों का पालन करते हुए काम करने की अपील की गई है। निगरानी जांच के दायरे में आए शिक्षकों की बढ़ी मुश्किलें। शिक्षा विभाग की तरफ से लगातार शिक्षकों को अपने डॉक्यूमेंट को वेब पोर्टल पर अपलोड करने की जानकारी दी जा रही थी। हालांकि इसके लिए शिक्षा विभाग ने बार बार समय विस्तार भी कर दिया है, लेकिन फिर भी कई शिक्षक ने वेब पोर्टल पर अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड नहीं किया, जिसके बाद निगरानी जांच के दायरे में कई शिक्षक फंस गए हैं। खबरों की माने तो ऐसे शिक्षकों की मुश्किलें और ज्यादा बढ़ने वाली हैं। मिली जानकारी के अनुसार निगरानी जांच के दायरे में 93,000 से अधिक शिक्षकों के नाम सामने आए हैं। इनमें से 90,000 शिक्षकों के नाम शिक्षा विभाग को मिल चुके हैं। जिला शिक्षा अधिकारियों ने इसकी जानकारी शिक्षा विभाग के बताए माध्यम से साझा की है, जिसके तहत आज विशेष रूप से डेवलप किए गए पोर्टल पर इन सभी शिक्षकों के नाम अपलोड कर दिए जाएंगे। इसके साथ ही बाकी 3,000 उन शिक्षकों के नाम बताने के आदेश जारी किए गए हैं, जिन्होंने नियोजन इकाई को अपने शैक्षणिक एवं प्रशिक्षण संबंधी दस्तावेज जमा नहीं कराए हैं। ब्रिटेन भेजी गई जर्दालू आम की पहली खेप। बिहार के आम को राज्य के साथ साथ अलग अलग देश में भी भेजा जा रहा है। इसी क्रम में भागलपुर के जर्दालू आम को बीते दिन ब्रिटेन भेजा गया। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने इस बारे में ट्वीट कर जानकारी दी, जिसके तहत उन्होंने लिखा कि भागलपुर का जर्दालू आम ब्रिटेन तक पहुंचेगा। देश का किसान बिहार के जर्दालू आम के जीआई सर्टिफिकेशन के बाद आज पहली व्यावसायिक खेप ब्रिटेन के लिए भेजी गई है। कृषि उत्पादों के निर्यात में यह बड़ा कदम है और इसका लाभ किसानों तक पहुंचेगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, ब्रिटेन की पहली खेप में भागलपुर के किसान कृष्णनंदन के बाग का आम भेजा गया है। आप अभी पहली खेप 850 किलो आम भेजी गई है। किसान का कहना है कि अगले साल से और मात्रा बढ़ाई जाएगी। बिहार के 27 कॉलेज की NAAC की मान्यता है खतरे में। NAAC की मान्यता किसी भी कॉलेज के लिए बेहद ही अहम मानी जाती है, लेकिन बिहार के 27 कॉलेज ऐसे हैं जिनकी मान्यता फिलहाल खतरे में नजर आ रही है। यह ऐसे कॉलेज हैं जिनकी आधारभूत संरचना विकास के लिए दी गई हर राशि की उपयोगिता साबित नहीं कर पाए हैं। आधारभूत संरचना विकास के लिए रूसा की तरफ से दी गई 2 से 4 करोड़ की राशि भी खर्च नहीं की जा सकी है। शिक्षा परिषद के उपाध्यक्ष डॉक्टर कामेश्वर झा ने सख्त रुख अपनाया है। सोमवार को बुलाई गई विशेष बैठक में उन्होंने कॉलेज प्राचार्य को दो टूक कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर सुधार में दयनीय प्रदर्शन करने वाले इन कॉलेजों की NAAC मान्यता खत्म होने के कगार पर है। NAAC की मान्यता उसी शर्त पर फिर दी जाएगी जब यह कॉलेज अपनी आधारभूत संरचना में सुधार करते हैं। बिहार में वज्रपात के कारण बीते दिन गई 5 लोगों की जान। बिहार में मानसून की बारिश देखने को मिल रही है। हालांकि मानसून की बारिश इस बार बिहार में जल्दी देखने को मिली। वहीं मौसम वैज्ञानिकों ने 18 जून तक येलो अलर्ट जारी कर दिया है। वहीं बीते दिन हुई बारिश में 5 लोगों की जान जाने की खबर सामने आई है, जिसके तहत कैमूर के रामगढ़ थाना क्षेत्र में पेड़ के नीचे खेल रही किशोरी, मधेपुरा के कुमारखंड में घास काट कर घर लौट रही महिला, बांका जिले के धुसरी बहियारी में मवेशी चरा रहे वृद्ध और सारण के परसा स्थित प्रसादी गांव में वज्रपात से एक व्यक्ति 55 साल के जो थे उनकी जान चली गई है। आपदा विभाग द्वारा विभाग को जागरूक करने के लिए हर साल प्रचार प्रसार कराया जाता है, लेकिन लोग बारिश के दौरान पेड़ के नीचे छुप जाते हैं, जिससे आकाशीय बिजली की चपेट में आ जाते हैं। वर्ल्ड हेरिटेज साइट नालंदा विश्वविद्यालय की ढही दीवारों की जांच करेगी केंद्रीय समिति। दिनकर स्मृति न्यास के अध्यक्ष नीरज कुमार ने प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय के चार दीवारी 5 से 6 जगहों पर ढहने, प्राचीन दीवारों और चैत्यों पर घास पात के उगने और आसपास के पशुपालक के बेरोकटोक घुसने के मामलों को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को 9 जून को चिट्ठी जारी की थी, जिसके बाद पीएम ऑफिस के निर्देश पर संस्कृत मंत्रालय ने उच्च स्तरीय टीम का गठन कर दिया है, जो कि अब विश्व धरोहर की बदहाल स्थिति का मुआयना कर जवाबदेह अफसरों पर कार्रवाई की अनुशंसा करने वाली है। जिसके बाद मॉन्यूमेंट डायरेक्टर नवरत्न कुमार पाठक के ईमेल में इस बारे में नीरज कुमार को सूचित किया गया है। जांच टीम जल्द ही इस मामले में काम करेगी। Kamakhya Katra के लिए 27 जून से ट्रेनों का परिचालन होगा शुरू। यात्रीगण कृपया ध्यान दें। यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को देखते हुए पूर्व मध्य रेल से चलने वाली 10 जोड़ी ट्रेनों के फेरों में वृद्धि की गई है। Bandra terminal, Mumbai central, Ahmedabad, Barauni, Samastipur, Danapur सहित अन्य स्टेशन के लिए वर्तमान में चलाई जा रही है। इसी क्रम में Kamakhya Katra के लिए स्पेशल ट्रेनों का परिचालन शुरू होने वाला है, जिसके तहत 05655 कामाख्या श्री माता वैष्णो देवी कटरा साप्ताहिक विशेष गाड़ी का संचालन कामाख्या से 27 जून से अगले आदेश तक प्रत्येक रविवार को होगा। वहीं 05656 श्री माता वैष्णो देवी कटरा कामाख्या साप्ताहिक विशेष गाड़ी का संचालन कटरा से 30 जून से अगले आदेश तक प्रत्येक बुधवार को किया जाएगा। 05656 श्री माता वैष्णो देवी कटरा कामाख्या साप्ताहिक विशेष गाड़ी का संचालन कटरा से 30 जून से अगले आदेश तक प्रत्येक बुधवार को किया जाएगा। आईआईटी पटना की दीक्षा को मिला अब तक का सबसे बड़ा प्लेसमेंट। आईआईटी पटना की दीक्षा को अब तक का सबसे बड़ा प्लेसमेंट दिया गया है, जिसके तहत गूगल ने दीक्षा को 54.57 लाख का पैकेज दिया है। वहीं एमटेक के करणजीत सिंह को 52.50 लाख का पैकेज मिला है। उनको यह पैकेज MTX की तरफ से मिला है। संस्थान के ट्रेनिंग प्लेसमेंट ऑफिसर की माने तो इस साल कोरोना महामारी के बावजूद इस साल छात्राओं का अच्छा पैकेज के साथ प्लेसमेंट हुआ। बीटेक के विद्यार्थियों की एवरेज सैलरी 16.17 लाख है, जो कि पिछले साल की तुलना में अधिक है। गूगल के बाद माइक्रोसॉफ्ट ने एक विद्यार्थी को 43.50 लाख का पैकेज दिया है। कोरोना महामारी के बावजूद विभिन्न स्ट्रीम में पढ़ने वाले 175 विद्यार्थियों को 233 ऑफर दिए गए, जो कि पिछले सत्र से 10.40% ज्यादा है।
भारी बारिश के कारण उफान पर दिख रही हैं कई नदियां। बिहार में मानसून की बारिश देखने को मिल रही है। यही कारण है कि बिहार के साथ साथ नेपाल के तराई क्षेत्र में लगातार हो रही बारिश की वजह से नदियों का जलस्तर बढ़ने लगा है। गंडक नदी के जलस्तर में भारी वृद्धि हुई है। इसके तराई क्षेत्रों में बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। मिली जानकारी के अनुसार गंडक नदी समेत पहाड़ी नदियों का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। वहीं इसको लेकर वाल्मीकि नगर गंडक बराज में गंडक नदी में 1,08,900 क्यूसेक पानी छोड़ा गया है। तराई क्षेत्र में बाढ़ का खतरा बढ़ गया है। वहीं इसके बाद गंडक का डिस्चार्ज लेवल 1 लाख से पार हो गया है। इसको लेकर आसपास के इलाकों में अलर्ट जारी कर दिया गया है। पनबिजली परियोजना के लिए NHPC BSHPC के बीच हुआ समझौता। सार्वजनिक क्षेत्र की जल विद्युत कंपनी NHPC और बिहार राज्य जल विद्युत निगम लिमिटेड के बीच राज्य में 130.1 मेगावाट क्षमता की डगमारा पनबिजली परियोजना के क्रियान्वयन को लेकर समझौता हो गया है। जानकारों की माने तो जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों को देखते हुए और आने वाली पीढ़ी के लिए जीवाश्म में गैर जीवाश्म ईंधन में बदलाव लिहाज से जल विद्युत बहुत महत्वपूर्ण है। इस बाबत बिहार के ऊर्जा मंत्री यादव ने डगमरा परियोजना के कार्यान्वयन के लिए राज्य सरकार की तरफ से विद्युत मंत्रालय और NHPC को अपना आभार व्यक्त किया है। साथ ही इस दौरान उन्होंने कहा कि यह परियोजना राज्य में चहुमुखी प्रगति और विकास लाएगी। इसके साथ ही इसके कार्यान्वयन से क्षेत्र में सामाजिक, आर्थिक और बुनियादी ढांचे के विकास को बढ़ावा मिलेगा और रोजगार के अवसर भी पैदा होंगे। सुशील मोदी ने कोरोना के प्रोटोकॉल का पालन नहीं करने के लिए लालू यादव और अखिलेश यादव पर साधा निशाना। बीते दिन बिहार में जारी राजनीतिक उठापटक के बीच अखिलेश यादव और लालू प्रसाद यादव की मुलाकात के बाद राजनीतिक गलियारे में चर्चाओं के बाजार एक बार फिर से गर्म हो गए हैं। वहीं अब राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने अखिलेश यादव पर निशाना साधा है, जिसके बाद उन्होंने कहा कि राजद प्रमुख लालू प्रसाद यादव और सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव दोनों ने अब तक कोविड-19 का टीका नहीं लिया है। इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि यह दोनों अपने अपने अंदाज में कोविड-19 टीका के प्रति अविश्वास और भ्रम फैलाने को नेगेटिव ब्रांडिंग कर लाखों गरीब पिछड़े ग्रामीण समर्थकों की जान जोखिम में डालने की कीमत पर राजनीति कर रहे हैं। राजधानी दिल्ली में इनके खुशनुमा तस्वीर जारी की गई है, जहां पर इन दोनों ने मास्क नहीं लगा रखा है। दूसरी तरफ यही लोग देश के टीकाकरण अभियान पर तरह तरह के बेतुके सवाल उठाकर गरीबों के हमदर्द बनते हैं। लोजपा में उठे बवाल को लेकर रोहिणी ने मुख्यमंत्री को बताया जिम्मेदार। लोजपा में सियासी कलह जारी है। वहीं बीते दिन पशुपति पारस और चिराग पासवान के बीच शुरू हुए कलह को लेकर बयानबाजियों का सिलसिला भी शुरू हो गया है। इसी क्रम में बयानबाजियों के बाजार में एक्टिव हुई रोहिणी आचार्य ने भी लोजपा में जारी उठापटक पर अपनी प्रतिक्रिया दी है, जिसके तहत उन्होंने अपना ट्वीट जारी करते हुए लिखा कि जमीर बेचकर पलटू के गोद में जा बैठा स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के आदर्शों को जिसने नीलाम कर दिया। दवा और इलाज के अभाव में जनता तड़प तड़प कर मर रही थी। कुशासन बाबू महलों में विरोधी पार्टी को तोड़ने का षड्यंत्र रच रहे थे। बड़े भाई ने उसे राजनीति मुकाम दिया और उस भाई के पार्टी को सत्ता लोभ में तोड़ने का कुचक्र रचा गया। Osama Shahab से पूर्व मंत्री दद्दन पहलवान ने की मुलाकात। बिहार के बाहुबली नेता शहाबुद्दीन के गुजर जाने के बाद उनके बेटे ओसामा राजनीति में एंट्री कर सकते हैं। वहीं शहाबुद्दीन समर्थकों का साथ पाने के लिए तमाम राजनीतिक पार्टियां पुरजोर कोशिश कर रही हैं। इसी क्रम में बीते दिन पूर्व मंत्री दद्दन पहलवान भी Osama Shahab से मिलने पहुंचे। इतना ही नहीं, पूर्व मंत्री दद्दन पहलवान के साथ इंडियन ह्यूमन राइट के राष्ट्रीय सचिव गौर मलिक, हम के प्रदेश सचिव मोहम्मद दानिश, जदयू के पूर्व प्रदेश महासचिव मोहम्मद दानिश और राजद के अल्पसंख्यक मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष मोहम्मद खालिद भी पहुंचे थे। इस दौरान मुलाकात के बाद उन्होंने कहा कि बिहार की स्थिति खराब हो चुकी है। पहले जो सांसद और विधायक का सम्मान होता था वो अब नहीं होता, अब उनका अपमान हो रहा है। बिहार के अधिकारी किसी MP MLA की बात नहीं सुनते। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में टीम इंडिया को जीतने पर मिलेंगे इतने पैसे। 18 जून से वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की शुरुआत होने वाली है, जिसके तहत भारत और न्यूजीलैंड एक दूसरे से भिड़ते नजर आएंगे। वहीं आज हम आपको बताएंगे कि जीतने वाली टीम को कितनी राशि मिलेगी। टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल को जीतने वाली टीम को 11.71 करोड़ की रकम इनाम के रूप में मिलने वाली है। सोमवार को जो जानकारी सामने आई है इसके मुताबिक जो भी टीम इस खिताब पर कब्जा जमाने में कामयाब होगी उसे यह रकम दी जाएगी। वहीं उपविजेता रहने वाली टीम के हिस्से में 5.85 करोड़ की रकम आएगी। आईसीसी की तरफ से खिताब जीतने वाली टीम को 1.6 मिलियन डॉलर की रकम मिलेगी, जबकि उपविजेता टीम को 8 लाख डॉलर का इनाम मिलेगा। भारत में कोविड-19 के मिले 60,000 से ज्यादा मामले। भारत में कोविड-19 के मामलों में गिरावट देखने को मिल रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से मंगलवार को जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में 60,471 नए मामले दर्ज किए गए हैं। इस दौरान 2,726 मरीजों की घातक वायरस के कारण जान चली गई है। मृतकों की संख्या में कमी देखने को मिली है, जो कि पिछले कुछ दिनों से लगातार 3,000 के ऊपर आ रहे थे। नए मामलों के साथ देश में संक्रमण के कुल मामले 2,95,70,881 पर पहुंच गई है, जबकि अब तक 3,77,031 लोगों की कोविड-19 के चलते जान जा चुकी है। कुल एक्टिव केस 9,13,378 रह गई है। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार बिहार सरकार की तरफ से Unlock 2 में दी गई छूट सही है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।